तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के एजुकेशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट Question Answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में एजुकेशन यानी shiksha shastra की परीक्षा लगी है और वो BA 1st year के फ़र्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, तो उनको कंप्लीट वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। उनको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगी, क्योंकि इस वीडियो में खास बात यह है कि क्वेश्चन भी है और उसका उत्तर है, ठीक है। क्योंकि मैंने आपको कुछ दिन पहले जब वीडियो हम अपलोड कर रहे थे तो उस समय बताया था कि आप सभी की Question Answer वाली जो क्लासेज हैं वो जल्दी चालू होने वाली हैं। तो फाइनली वो चालू हो चुकी हैं। अब आपको आज के इस वीडियो में क्वेश्चन भी मिलेगा, उसका आंसर भी मिलेगा, ठीक है, मतलब कि दोनों मिलेगा और साथ साथ में आपको फ्री में नोट्स यानी कि पीडीएफ भी मिलने वाली है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखते रहिएगा। और इस वीडियो में कौन-कौन से प्रश्न हैं जिनको आपको विशेष करके तैयार करके जाना है, वो परीक्षा में आएंगे पक्का, वो हम आपको बताने वाले हैं। तो वो क्वेश्चन आप नोट कर लीजिएगा और उन्हीं को उत्तर तैयार कर लीजिएगा, काफ़ी आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को यहीं से शुरू करते हैं, ठीक है। आज की इस वीडियो को जो सबसे पहला प्रश्न है कि विद्या क्या है या फिर विद्या का अभिप्राय बताइए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन तो बहुत सारे हैं, क्वेश्चन बैंक में है, सीरीज में है, बुक में है, इंटरनेट पे है, लेकिन उसमें से कौन से क्वेश्चन आएंगे ये जानकारी होनी चाहिए। भाई सीरीज है, क्वेश्चन बैंक है, तो उसमें कम से कम कितने क्वेश्चन होंगे? दो ढाई सौ क्वेश्चन होंगे। क्या आपकी परीक्षा में दो ढाई सौ क्वेश्चन आएंगे? नहीं आएंगे। कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, कौन कौन से बार बार आ रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये मत बोलिएगा कि क्वेश्चन जो है सर ये सीरीज के हैं या फिर सीरीज से ये है, ऐसा ऐसे क्वेश्चन मत करिए, क्योंकि क्या आप सीरीज पूरी तैयार करके जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। तो मैं आपको फिल्टर करके क्वेश्चन तैयार कर रखा हूँ कि पाँच से छः सालों सात सालों का एक्सपीरियंस है, वही मैं आप लोगों के समक्ष शेयर कर रहा हूँ। तो पहला प्रश्न है कि विद्या क्या क्या अभिप्राय है, यानी कि विद्या किसे कहते हैं, ऐसा भी बोल सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। प्राचीन काल में यानी कि पुराने समय में शिक्षा शब्द के स्थान पर विद्या अथवा ज्ञान शब्द का प्रचलन था। जो आज लोग शिक्षा यूज कर रहे हैं, एजुकेशन शब्द यूज कर रहे हैं, इसको पहले यानी कि प्राचीन काल में इसको विद्या अथवा ज्ञान के नाम से जाना जाता था, या फिर विद्या और ज्ञान शब्द का प्रचलन था। किसके स्थान पर? शिक्षा के स्थान पर। लेकिन आप लोगों को मालूम है कि ज़माना जैसे जैसे बदल रहा है, देखिए टेक्नोलॉजी कितनी आ गई, तो अब शिक्षा कहा जाने लगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखेंगे, पहले इसी तरह लिखेंगे, प्राचीन काल में शिक्षा शब्द के स्थान पर विद्या और ज्ञान का शब्द का प्रचलन था। समस्त प्राचीन ग्रंथ हमें यही बताते हैं कि विद्या शब्द की जो उत्पत्ति है, मतलब जो पुराने ग्रंथ हैं प्राचीन समय के, बहुत बहुत पुराण है, वेद में, ग्रंथ में यही बताया गया है कि विद्या जो शब्द है इसकी जो शुरुआत है, उत्पत्ति है, संस्कृत के विद धातु से हुई है। किस धातु से हुई है? संस्कृत शब्द से हुई है और विद धातु से हुई है, जिसका अर्थ यानी कि मतलब होता है विद्वान होना या ज्ञान प्राप्त करना। विद धातु का अर्थ होता है विद्वान होना या फिर ज्ञान प्राप्त करना, या ज्ञान अनुभव पर आधारित था, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे विद्या की परिभाषा, विद्या के बारे में परिचय, ठीक है। सिंपल सा उत्तर, कोई ऐसा बताएगा नहीं बताएगा, हम आपको बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रस्तुत है कि शिक्षा की कोई दो परिभाषाएं बताइए। तो शिक्षा की बहुत सारे जो विद्वान हैं अलग-अलग परिभाषा बताएं शिक्षा की, ठीक है। लेकिन कुछ विद्वानों ने यहाँ पर आ, मैं उनका उनके अनुसार परिभाषा भी आपको बताने वाला हूँ, जो कि ध्यान से सुनेंगे, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है एग्जाम के लिए ये भी। इसका उत्तर लिखेंगे, शिक्षा जो है वो विकास की प्रक्रिया है, यानी कि इम्प्रूवमेंट करने की प्रक्रिया है। शिक्षा एक ऐसा प्रोसेस है, ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा जो इंसान होता है, जो आम जनता होती है, व्यक्ति होता है, ठीक है, जिसके द्वारा व्यक्ति का विकास होता है। शिक्षा एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा या फिर जिसके माध्यम से व्यक्ति का विकास करता है या फिर मनुष्य का विकास होता है। विकास का तात्पर्य है, यानी कि विकास शब्द का यहाँ पर मतलब है अनुभव द्वारा अपने व्यवहार में संशोधन करना, यानी कि जो एक्सपीरियंस वाले हैं, जिनको उस चीज़ के विषय में पहले से जानकारी है कई साल वर्षों का, ठीक है, तो अनुभव द्वारा अपने व्यवहार में या आपका जो व्यवहार है, लोगों से बातचीत करने का तरीका है, ठीक है, आपका जो सोसाइटी है जहाँ पर आप रहते हैं उसमें आपका जो एक तरीके से रोल है या फिर आपकी जो वैल्यू है उसमें संशोधन करना, इस प्रकार कह सकते हैं कि शिक्षा अनुभवों के द्वारा व्यवहारों में संशोधन है, यानी कि शिक्षा अनुभवों के द्वारा व्यवहार में संशोधन। इसका तात्पर्य ये है कि अगर आपको शिक्षा, अगर आपको ज्ञान है, विद्या है, शिक्षा है, ठीक है, तो अनुभव के द्वारा अगर आपको शिक्षा नॉलेज है, ज्ञान है, तो अनुभव यानी कि जो आपके पास एक्सपीरियंस है उसके द्वारा आप अपने व्यवहार में जो आपका मार्केट है, जो आपकी वैल्यू है, जो आपका विकास हो रहा है, ठीक है, उसमें आप संशोधन कर सकते हैं, यानी कि और अच्छा इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके पास शिक्षा होगी तो आप बेहतर से बेहतर बनते जाएंगे, आपका विकास होता जाएगा, ठीक है। अगर शिक्षा नहीं है तो आपको जानकारी नहीं रहेगी कैसे कहाँ पर कैसे क्या करना है, किसके सामने कैसे प्रस्तुत होना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, और इस सब चीज़ों के बारे में आप अननोन रहेंगे, मान लीजिए अपरिचित रहेंगे, ठीक है। तो शिक्षा बहुत ही बड़ा रोल अदा करता है, वो चाहे जो भी क्षेत्र हो मनुष्य के जीवन का, ठीक है। तो इस प्रकार इसकी परिभाषा लिखेंगे। बाकी अलग-अलग विद्वानों के अनुसार सुन लीजिए, जैसे कि एक प्रमुख विद्वान है प्लेटो, इनके अनुसार भी है, और एक बहुत देश के हमारे स्वतंत्रता संग्रामी और देश में अपना योगदान देने वाले स्वामी विवेकानंद के अनुसार, आदर्शवादी दार्शनिक स्वामी विवेकानंद के अनुसार शिक्षा के बारे में सुन लीजिए। शिक्षा मनुष्य के अंदर सन्निहित पूर्णता का दर्श प्रदर्शन है। और वहीं पर प्लेटो जो कि प्रमुख विद्वान है, समाजशास्त्री, इन्होंने कहा कि शिक्षा शरीर और आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है जिसके लिए वे योग्य होते हैं। शिक्षा शरीर और आत्मा को वह पूर्णता प्रदान करती है, मतलब वो सब चीज़ें देती है जिसके लिए वो योग्य होता है वो व्यक्ति, ठीक है। उसके बाद रूसो हैं, इन्होंने भी परिभाषा दी है कि शिक्षा मनुष्य की प्राकृतिक शक्तियों का स्वतंत्र विकास है और सही शिक्षा तभी होती है जब बालक की प्रकृति शक्तियाँ एवं रुचियाँ कम से कम निर्देशन के साथ पूर्ण विकास का अवसर पाती हैं। तो इस प्रकार लिखेंगे शिक्षा की, हालांकि दो ही परिभाषा बोला था, तो आप तीन चार जो भी आपको ध्यान रहे वो लिख सकते हैं।
अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि गुरु की अवधारणा क्या है। गुरु की अवधारणा आ सकता है क्वेश्चन, यानी कि गुरु का कॉन्सेप्ट बताइए। फिर क्वेश्चन हो सकता है प्राचीन कालीन गुरु शिष्य में संबंध स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन ज़्यादा आता है कि प्राचीन काल में गुरु शिष्य के बीच संबंध बताइए। तो चलिए इसका उत्तर लिखते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न नोट कर लीजिए। प्राचीन शिक्षा की व्यवस्था गुरु गृहों अथवा गुरुकुलों में होती थी। मतलब कि पुराने समय की जो शिक्षा है वो जो टीचर हुआ करते थे जिनको गुरु कहा जाता था, या तो उनके घर में होती थी या फिर गुरुकुल हुआ करते थे जहाँ पर सभी बच्चे गुरु के पास पढ़ने जाते थे। ठीक है, वे गुरुगृह या गुरुकुल गुरु के नाम पर प्रचलित थे। इस समय गुरु को समाज में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था उस समय, मतलब कि ठीक है, वर्ण व्यवस्था के अनुरूप मानव जीवन का मार्गदर्शन करने वाले गुरु ही होते थे। मतलब कि मनुष्य के जीवन का मार्गदर्शन, मतलब कि मार्ग दिखाने वाले, दिशा दिखाने वाले कि आप कहाँ पर जाएं, किस क्षेत्र में आप अच्छी उन्नत कर सकते हैं, किस क्षेत्र में आप बेहतर कर सकते हैं, ठीक है, क्या सही मार्ग है, वो क्या कौन दिलाता था, गुरु प्रे आप लोगों को प्रेरणा देते थे, आपको उस मार्ग का दर्शन कराते थे जिससे आपका भला हो सके, आप कोई काबिलियत के काबिल बन सके। ठीक है, तो ये गुरु का काम होता था। ठीक है, शिष्य यानी कि छात्र के सभी आवश्यकताएं गुरु द्वारा पूरी की जाती थी, जो भी रिक्वायरमेंट होती थी, जो भी ज़रूरत होती थी, क्योंकि जब बच्चा घर छोड़कर गुरुकुल या फिर गुरु के पास पहले जाता था तो वो घर छोड़ देता था जब तक उसकी शिक्षा ना कंप्लीट हो जाती थी। तो वहाँ पर वो रहकर अपने ही गुरु को माता पिता मतलब कि सब चीज़ उन्हीं को मान लेता था और जो भी ज़रूरत होती थी, जो भी समस्याएं होती थी, उन्हीं के साथ साझा करता था, शेयर करता था। इसीलिए बताया गया है कि शिष्य यानी छात्र के सभी आवश्यकताएं गुरु द्वारा पूर पूरी की जाती थी। गुरु शिष्य को प्रत्येक प्रकार का संरक्षण देता था, मतलब कि सभी प्रकार की सुविधाएं, सभी प्रकार का एक पिता का दर्जा देता था। शिष्य के रहन सहन, वस्त्र, भोजन, सुरक्षा, चिकित्सा, भरण पोषण आदि का पूर्ण उत्तरदायित्व गुरु का ही था। यानी कि गुरु का ही पूरा उत्तरदायित्व का मतलब आप लोग समझते हैं कि पूरी जिम्मेदारी, ठीक है, उनके रहने का, उनके खाने का, उनके वस्त्र का, उनके बीमारी में उनका ट्रीटमेंट का, भरण पोषण का पूरी जो जिम्मेदारी थी या फिर पूर्ण उत्तरदायित्व जो गुरु का था। ठीक है, इस उत्तरदायित्व के निर्वाह गुरु बड़ी ही उदारता और तत्परता से करता था। यानी कि जो गुरु को जिम्मेदारी मिली थी बच्चों की, या फिर आप लोग शिष्य कह सकते हैं, उनकी जो जिम्मेदारी मिली थी उसको गुरु बहुत ही हंसते हंसते या फिर बहुत ही खुशी मन से, बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही कम समय में तत्पर करते थे। हर एक जो जो समस्याएं हों या फिर उनके सुख दुख में साथ देते थे। ठीक है, आवश्यकता पड़ने पर गुरु शिष्य के रुगड़ होने पर उसकी वैसे ही सेवा करता था जैसे पिता अपने पुत्र की करता है। ध्यान से सुन लीजिए, इस प्रेम और सौहार्द को पाकर बालक अपने घर को ही भूल जाता था, क्योंकि उसको हर जो आ, आ, मतलब कि माहौल है सुख का दुख का, वो उसके गुरु से ही मिल जाता था। तो अपने घरवार, अपने परिवार को, अपने घर वालों को एक तरीके से भूल जाता था। जो शिष्य सारी आयु यानी कि सारी उम्र गुरु गृह में रहकर ही अपना जीवन व्यतीत करते थे और शिक्षा पाते थे, उन्हें ध्यान से सुन लीजिए, उन्हें कहा जाता था अंतेवासिन, ठीक है। यानी कि जो भी बच्चा या फिर जो भी शिष्य गुरु से या फिर गुरुगृह में रहकर पूरी उम्र, या आप लोग कह सकते हैं कि जिस उम्र तक वो शिक्षा ग्रहण कर सकता था उस उम्र तक वो अपने गुरु के घर में रहकर अपना जीवन व्यतीत करता था और शिक्षा प्राप्त करता था, उसे अंतेवासिन कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद अगला प्रश्न है कि प्राचीन शिक्षा की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, यानी कि पुराने समय की शिक्षा के बारे में बताइए। लिखेंगे उत्तर के शिष्यों को वैदिक ज्ञान के साथ साथ इतिहास, पुराण, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ठीक है, साद्र, कल्प, राफ, गणित, देव विद्या, देव विद्या, ठीक है, देव विद्या, देव विद्या, ब्रह्म विद्या, भूत विद्या, छत्र नक्षत्र विद्या, सर्प विद्या, देवजन विद्या, संगीत, गायन, नृत्य, कला आदि पाठ्य विषयों की शिक्षा दी जाती थी। यानी कि प्राचीन समय की जो शिक्षा थी उसमें जो गुरु के द्वारा बच्चों की शिक्षा दी जाती थी तो शिष्य को तो वैदिक ज्ञान तो दिया ही जाता था, उसके साथ उनको इतिहास के बारे में यानी कि और भी पुराने समय के बारे में बताया बताया जाता था, पुराण के बारे में बताया जाता था, व्याकरण यानी जिसको आप लोग एक तरीके से बोलते हैं कि ए, क्या बोलते हैं उसको, एक मिनट आपको बता दे रहे हैं, ग्रामर, ठीक है, इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में व्याकरण, ठीक है, निरुक्त छंद के बारे में, जो छंद आप लोग पढ़ते हैं, अलंकार छंद, गणित के बारे में, और देव विद्या, ब्रह्म विद्या, भूतों की विद्या, ठीक है, नक्षत्र विद्या, सर्प अगर काट ले तो उसकी विद्या, उस, ठीक है, देवजन विद्या, संगीत यानी कि गाना, नृत्य कला यानी कि डांस करना, ठीक है, आदि पाठ्य विषयों की शिक्षा दी जाती थी पहले के समय में, प्राचीन शिक्षा में, ठीक है। और गुरु छात्रों को श्रवण मनन निधिध्यासन द्वारा शिक्षण, स्थूल उदाहरणों तथा वस्तुओं का मनोवैज्ञानिक प्रयोग, स्वानुभव पर विशेष बल देता था। गुरु शिष्य का सच्चा पथ प्रदर्शक होता था। प्राचीन काल में प्रश्नोत्तर प्रणाली पर विशेष बल दिया जाता था। तो इस प्रकार लिखेंगे पुराने समय की शिक्षा के बारे में परिचय, ठीक है, आएगा, गारंटी वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि शिक्षा के किन्हीं पांच उद्देश्यों के बारे में बताइए। मतलब अगर आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं या फिर कुछ भी कर रहे हैं तो उसके कोई ना कोई उद्देश्य होते हैं। इसी तरह शिक्षा अगर आप ग्रहण कर रहे हैं, ठीक है, तो आपका कोई ना कोई उद्देश्य होगा, ठीक है। या फिर आप लोग कह सकते हैं कि अगर शिक्षा के कुछ कॉमन उद्देश्य बताइए जो शिक्षा ग्रहण करने के बाद आपको मिलती हैं। तो ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पर पांच उद्देश्यों के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। पहला है कि वैयक्तिकता का विकास, दूसरा है सामाजिक विकास, तो समाज सोसाइटी उसका विकास हो सके। अगर आप पढ़े लिखे रहेंगे तो आप अपने समाज को, अपनी सोसाइटी को और ऊँचे ले जाएंगे। अगर वो लो लेवल पे है और अच्छा उस प्रेजेंट करेंगे और उसमें जो कमी है उसको पूरा करने की कोशिश करेंगे। लेकिन कब करेंगे? जब आपके अंदर टैलेंट रहेगा, शिक्षा रहेगी, अच्छा नॉलेज रहेगा तभी। ज्ञान का विकास यानी कि जो ज्ञान है उसमें और अच्छा क्या कर सकते हैं और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, तभी होगा जब शिक्षा रहेगी। व्यावसायिक उन्नति का उद्देश्य यानी कि आपके व्यवसाय बिजनेस में उन्नति तभी होगी जब आपका शिक्षा होगा। अगर आप अनपढ़ हैं या फिर कम पढ़े लिखे हैं तो अपने जो भी बिजनेस है उसको आप अच्छे लेवल पे नहीं ले जा सकते हैं, बाई लक को छोड़कर, किस्मत को छोड़कर, ठीक है। उसी तरह अगला पॉइंट है कि चारित्रिक एवं नैतिक विकास यानी कि आपका कैरेक्टर जो है उसका भी विकास तभी हो पाता है जब आपके पास शिक्षा रहेगी, ठीक है। तो बहुत बड़ा रोल है शिक्षा का हर एक इंसान के जीवन में। तो ये कुछ पांच उद्देश्य हैं शिक्षा के जिनको ध्यान रखना है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि शिक्षा का वैयक्तिक विकास का उद्देश्य बताइए। बहुत कम आता तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग। अगला है कि शिक्षा के सामाजिक विकास के उद्देश्य बताइए। तो शिक्षा के सामाजिक विकास के उद्देश्य के बारे में जानकारी होनी चाहिए, महत्वपूर्ण प्रश्न आ सकता है। तो उत्तर लिखेंगे, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज के बिना व्यक्ति की कल्पना ही नहीं की जा सकती। मतलब कि मनुष्य जो है वो एक समाज में रहने वाला प्राणी है, सामाजिक प्राणी है, और समाज के बिना व्यक्ति की को कोई वैल्यू नहीं है, ना उसकी कल्पना आ, की जा सकती है। व्यक्ति समाज में उत्पन्न होता है, व्यक्ति जो है समाज में उत्पन्न होता है, समाज में ही उसका पालन पोषण यानी कि वो पैदा होता है, फिर पढ़, ठीक है, चलता है, फिरता है, घूमता है, पढ़ता है, लिखता है, खाता है, पीता है, कहाँ पर? समाज में। समाज में ही रहकर उसका पालन पोषण और विकास होता है। समाज में वह भाषा, साहित्य, कला और संस्कृति तथा सभ्यता का ज्ञान प्राप्त करता है। अगर आपका बचपन जिस भी माहौल में बीता होगा तो आप लोगों को खुद ही मालूम होगा कि जब आप समझने लगे होंगे, ठीक है, या फिर समाज की कुछ रीतियाँ होती हैं, जब बच्चा पैदा होता है तो उसमें बहुत सारी अलग अलग तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है, नृत्य को कर कर फंग, ठीक है, यानी कि डांस को कर कर, कोई प्रोग्राम कर कर, खाना पिला, खाना खिला कर, किसी को दान कर कर, बहुत सारे तरीके से अलग तरीके से सेलिब्रेट किए जाते हैं, ठीक है। और साथ साथ में आप सभी को देखते हैं कि जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है उसका बर्थडे मनाया जाता है, ठीक है, और समय समय पर उस जब बड़ा हो जाता है तो उसको स्कूल भेजा जाता है। तो इसी तरह की जो प्रक्रिया है जिस समाज में रहता है वो भाषा जो भाई अगर आप हिंदी बोलेंगे, आपके पड़ोसी हैं, आपके बगल आर बगल जो लोग हैं जिस भाषा का प्रयोग करेंगे उसी में बच्चा भी बोलेगा, तो क्या हुआ, ये आपके समाज का ही तो प्रभाव पड़ रहा है। तो इसी तरह सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए, काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, आ सकता है। अगला प्रश्न है कि ठीक है, जीविकोपार्जन हेतु शिक्षा के क्या उद्देश्य हैं, बहुत कम आता है, अगर आपकी इच्छा तैयार करें तो इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि लोकतांत्रिक मूल्य क्या है, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है, अगर आपके पास टाइम है तो तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि शिक्षा के लोकतांत्रिक उद्देश्य, ये महत्वपूर्ण है, इसको नोट कर लीजिए, ये आ सकता है, ठीक है।
ठीक है, नोट कर लीजिए इस क्वेश्चन को। अगला है कि शिक्षा के किन्हीं पांच कार्यों को बताइए। तो पांच कार्य हैं, विकास का कार्य, सामाजिक कार्य, सांस्कृतिक कार्य, सृजनात्मक कार्य और लास्ट है चरित्र एवं व्यक्तित्व के निर्माण का कार्य। तो ये प्रमुख शिक्षा के कार्य हैं, तो ध्यान रखेंगे। ये पूरी की पूरी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो Telegram व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिएगा, हमें आपको पूरी पूरी पीडीएफ सेंड कर देंगे, जिसमें क्वेश्चन भी होगा और उसका उत्तर भी होगा, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे। ठीक है, इसी तरह डे बाय डे हमारी क्लासेस चलेंगे। अभी सिर्फ हम आपको ज़्यादा नहीं, थोड़े थोड़े Question Answer कवर करा रहे हैं, ताकि आप लोग धीरे धीरे अपने एग्जाम की तैयारी कर सकें। जब हमारी महासंग्राम क्लासेस चलेंगी, ठीक है, तो उसमें आपको पूरा डिटेल में मिलेगा। ठीक है, हालांकि और भी अच्छे तरीके से आपको हम आने वाले वीडियो में पूरा आपका मतलब कि जो तैयारी हो कवर कराएंगे, लेकिन अभी मतलब कि कुछ ही क्वेश्चन को लेकर हम तैयारी करा रहे हैं ताकि कन्फ्यूजन ना हो और आप लोग वीडियो को भी देख सकें। ज़्यादा अगर लंबी वीडियो होती तो आप लोग को बोरिंग भी लगता है। फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, और ये आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपकी एग्जाम की पूरी तैयारी की जिम्मेदारी इसी चैनल की है। तो मिलते हैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।